कि आज इस मारक का हिस्सा बनी है एक मुठी मिट्टी के साथ साथ MP के लाखों परिवारों ने समरस्ता बोज के लिए एक-एक मुठी अनाज भी भेजा है इसके लिए जो पांच समरस्ता यात्राएं चल रही थी आज उनका भी सागर की धर्ती पर समागम हुआ है और मैं मानता हूँ कि यह समरस्ता यात्राएं यहां खत्म नहीं हुई है बलकि यहां से सामाजी समरस्ता के एक नए यूग की शुरुवात हुई है मैं इसकार के लिए मद्यपदेश सरकार का अभिनंदन करता हूँ मुक्यमंत्री भाई सिवराज जी का अभिनंदन करता हूँ और आप सभी को बधाई देता हूँ साथ्यों प्रेणा और प्रगती जब एक साथ जुड़ते हैं तो एक नए यूग की नियू पढ़ती है आज हमारा देश हमारा MP इसी ताकत के साथ आगे बढ़ रहा है इसी क्रम में आज यहां कोटा बीना सेक्षन पर रेल मार्क के दोहरी करण का भी लोकारपन हुआ है नेशनल हाइवे पर दो महत्पुन मार्गों का सिलान्याज भी किया गया है विकास के ये काम सागर और आसपास के लोगों को बहतर सुविधा देंगे इसके लिए मैं यहां के सभी भाई बैंडों को बहुत बहुत शुप कामनाई देता हूँ साथियों संत्रविदास मारक और संग्राने के नीव एक ऐसे समय में पड़ी है जब देश ने अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरे किये अब अगले 25 वर्षों का अमरित काल हमारे सामने है अमरित काल में हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपनी विरास्त को भी आगे बढ़ाएं और अतीत से सबग भी लें एक राष्ट के रूप में हमने हजारों वर्षों की यात्रा की है इतने लंबे कालखंड में समाज में कुछ बुराईयां आना भी स्वाभाविक है यह भारतिय समाज की ही शक्ति है कि इन बुराईयों को दूर करने वाला समय समर पर कोई महापुरोष कोई संथ कोई ऑलिया इसी समाज से निकलता रहा है रविदाजी ऐसे ही महान संत थे उन्होंने उस कालखंड में उस कालखंड में जन्म दिया था जब देश पर मुगलों का शातन था समाज अस्तिरता उत्पिड़न और अत्याचार से जूज रहा था उस समय भी रविदाजी समाज को जागरत कर रहे थे समाज को जगा रहे थे वो उसे उसकी बुराईयों से लड़ना सिखा रहे थे संत्रविदाज जी ने कहा था जात पात के फेर मही जात पात के फेर मही उर्जी रही सब लोग मनुस्ता को खात हुई रही दास जात कर रोग अर्थात सब लोग जात पात के फेर में उल्जे हैं और ये बिमारी मानुता को खा रही है वो एक तरफ सामा जी कुरुतियों के खिलाब बोल रहे थे तो दूसरी तरफ देश की आत्मा को जगजोर रहे थे जब हमारी आस्त्राओं पर हमले हो रहे थे हमारी पहंचान बिटाने के लिए हम पर पाबंदियां लगाई जा रही थी तब रही दास जीने कहा था उस समय मुगलों के कालखन में ये हिम्मत देखिए ये राष्ट्र भक्ती देखिए रहिदास जीने कहा था पराधिनता पाप है जान लेहुरे मीत रहिदास पराधिन सव कौन करे है प्रीत यानि पराधिनता सबसे बड़ा पाप है जो पराधिनता को स्विकार कर लेता है उसके खिलाब जो लड़ता नहीं है उससे कोई प्रेम नहीं करता एक तरह से उन्होंने समाज को अत्याचार के खिलाब लड़ने का होसला दिया इसी भावना को लेकर चत्रपति वीर सिवाजी महराज ने हिंद भी स्वराज की नीव रखी थी यही भावना आजादी की लड़ाई में लाखो लाख स्वादिंत से नानियों के दिलों में थी और इसी भावना को लेकर आज देश गुलामी की मानसिक्ता से मुक्ति के संकल्प पर आगे बढ़ रहा है साथियों रहिदाजी ने अपने एक दोहे में कहा है और अभी सिवराज जी ने उसका उलेक भी किया ऐसा चाहू राज मैं ऐसा चाहू राज मैं जहां मिलई सबन को अन छोट बड़ों सब संबसें रहिदात रहे प्रसंद यानि समाज ऐसा होना चाहिए जिसमें कोई भी भूखा न रहे छोटा बड़ा इससे उपर उठकर सब लोग मिलकर सात रहे आज आजादी के अमरित काल्ब है हम देश को गड़ी और भूख से मुक्त करने के लिए प्रयास कर रहे हैं आपने देखा है कोरोना की इतनी बड़ी महामारी आई पूरी दुनिया की व्यवस्ताएं चर्मरा गई ठप पड़ गई भारत के गरीब तक्के के लिए बलीत आदीवासी के लिए हर कोई आशंका जता रहा था कहा जा रहा था कि सौ साल बार इतनी बड़ी आपदाई है समाज का यह तब का कैसे रह पाएगा लिए तब मैंने यह ताय किया कि चाहें जो हो जाएं मैं मेरे गरीब भाई बेहन को खाली पेट सोने नहीं दूंगा दोस्तों मैं भली भाती जानता हूँ कि भूखे रहने की तकलीव क्या होती है मैं जानता हूँ कि गरीब का स्वाबिमान क्या होता है मैं तो आपके ही परिवार का सद़ से हूँ आपका सुकुदुख समाजना मुझे कीताबे नहीं डूननी पड़ती इसलिए ही हमने प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना शुरू की असी करोर से जादा लोगों को मुप्त रासन सुनुषित किया और आज देखिए हमारे इन प्रयासों की तारीब पूरी दुनिया में हो रही है आज देश गरीब कल्यान की जितनी भी बड़ी योजनाएक चला रहा है उसका सबसे बड़ा लाप बलीप पिछड़ा आदिवासी समाज को ही हो रहा है आप सब अच्छे से जानते हैं पहले की सरकारों के सबाएं जो योजनाएं आती थी वो चुनावी मौसम के हिसाब से आती थी लेकिन हमारी सोच है कि जीवन के हर पड़ाव पर देश दलीत वंचीत पिछड़े आदिवासी महिलाएं इन सब के साथ खड़ा हो हम उनकी आशाओं आकांशाओं को सहारा दें आप देखिए जरा योजनाओं पर नजर करेंगे तो पसा चलेगा बच्चे के जन्म का समय होता है तो मात्रू बंदना योजना के जरिये गर्बवती माता को छे हजार रुपिय दिये जाते हैं ताकि मा बच्चा स्वस्त रहे आप भी जानते हैं कि जन्म के बाद बच्चों को बिमारियों का संक्रामक रोगों का खत्रा होता है गरीबी के कारण दलीत आदिवासी बस्तियों में इनकी सबसे ज्यादा मार होती है आज नवजाद बच्चों की पूरी सुरक्षा के लिए मिशन इंद्र धनूष चलाया जा रहा है बच्चों को सभी मिमारियों से बचने के लिए तीका लगे ये चिंता सरकार करती है मुझे संतोस है कि बीते वर्षों में साड़े पाँच करोर से अधिक माताओं और बच्चों का टिका करण किया जा चुका है साथ्यों आज हम देश के साथ करोर भाई बहनों को सिकल सेल एनीमिया से मुक्ति के लिए अभियान चला रहे हैं देश को दो हजार पतीस तर टीबी मुक्त बनाने के लिए काम हो रहा है काला जार और दिमागी बुखार का प्रफ़कोप दीरे दीरे कम हो रहा है इन बिमारियों से सबसे ज्यादा दलीत वंचीत गरीब परिवार वही इसके शिकार होते थे इसी तरह अगर इलाज की जर्वत होती है तो आई शमान योजना के जरिये अस्पतालों में मुप्त इलाज की व्यवस्ता की गई है लोग कहते हैं मोधिक कार्ड मिल गया है पांच लाख रुपिय तक अगर कोई बिमारी को लेकर के बिल चुकाना है तो यह आपका बेटा कर देता है साथियों जीवन चक्र में पढ़ाई का बहुत मात्व है आदेश में आदिवासी बच्चों की पढ़ाई के लिए अच्छे स्कूलों की व्यवस्ता हो रही है आदिवासी छेत्रों में साथ सो एक लव्य आवासी स्कूल खोले जा रहे हैं उन्हें सरकार पढ़ाई के लिए किताबे देती हैं स्कॉलर्शिप देती हैं मिद्दे मिलकी ववत्ता को बहतर बनाये जा रहा है ताकि बच्चों का अच्छा पोशन वाला खाना मिले बेटियों के लिए सुकन्या सम्रुति योजना शुरू की गई हैं ताकि बेटियां भी बराबर से और बराबर इस से आगे बढ़ें स्कॉल के बाद हार एजुकेशन में जाने के लिए स्कॉलर्शिप की ववस्ता की गई हैं हमारे युवा आप मंदिर भर बने अपने सपनों को पूरा कर सके इसके लिए मुद्रा लोन जैसी योजनाय भी शुरू की गई हैं मुद्रा योजना के अब तक जितने लाभारती हैं उनमें बड़ी संख्या में स्टी समाज के ही मेरे भाई बेहन हैं और सारा पैसा बिना गरंटी दिया जाता है साथ क्यों स्टी समाज को अध्धान में रखकर हमने स्टेंड अप इंडिया योजना भी शुरू की थी स्टेंड अप इंडिया के तहत कि स्टी समाज के विवाओं को आठ हजार करोड़ रुपए की आरतिक सहाइता मिली है ए आठ हजार करोड़ रुपए कि हमारे एस से समाज के नव जमानों के पास गए हैं इस हमारे बहुत से आधिवाशी भाई बैंग बन संपधा के जरिये अपना जीवन आपन करते हैं उ उनके लिए देश वंधन योजना चला रहा है आज करीब नब्वेवन उत्पात को MSP का लाब भी मिल रहा है इतना ही नहीं कोई भी दलीप वंचीत पिछड़ा बीना घर के नर है हर गरीप के सर पे छत हो इसके लिए प्रदानमत्री आवाज भी दिये जा रहे हैं गर में सभी जरूरी सुविदाय हो इसके लिए बिजली कनेक्शन पानी कनेक्शन भी मुक्त दिया गया है कि इसका परणाम है कि एस्टी एस्टी समाज के लोग आज अपने पैरों पर खड़े हो रहे हैं उन्हें बनाबरी के साथ समाज में सही स्थान मिल रहा है साथियों सागर एक ऐसा जिला है जिसके नाम में तो सागर है ही इसकी पहचान चार सो एकड़ की लाखा बंजारा जिल से भी होती है इस धर्ती से लाखा बंजारा जैसे वीर का नाम चुड़ा है लाखा बंजारा ने इतने वर्थ पहले पानी की एहमियत को समझा था लेकिन जिन लोगों ने दसकों तक देश में सरकारे चलाई उन्होंने गरीबों को पीने का पानी पहुचाने की जरुद भी नहीं समझी ये काम भी जल जीवन मिशन के जरिये हमारी सरकार जोरों पर कर रही है आज दलीद बस्तियों में पिछड़े इलाकों में आदिवासिक शेत्रों में पाइप से पानी पहुच रहा है ऐसे ही लाखा बंजारा की परंपरा को आगे बढ़ाते हुए हर जिले में 75 अमरित सरोवर भी बनाये जा रहे हैं यह सरोवर आज जादी की भावना का प्रतीक बनेंगे सामाजिक समरस्ता का केंद्र बनेंगे साथियों आज देश का दलीत हो वंचित हो पिच्रा हो आदिवासि हो हमारी सरकार उन्हें उचित सम्मान दे रही हैं नए आउसर दे रही है नहीं समाज के लोग कमजोर है नहीं का इतिहास कमजोर है एक से एक महान विपूतियां समाज के इन वर्गों से निकल कर आई हैं उन्होंने राज के निर्मान में असादन भूमिका नहीं बढ़ाई है इसलिए आज देश इनकी विरासत को भी गर्व के साथ साहज रहा है बनारस में संत्र अविदाज जी की जन्मस्थली पर मंदिर का संदरी करण किया गया मुझे खुद उस कारकम में जाने का सवबागे मिला यहां बोपार के गोविनपुरा में जो ग्लोबल स्कील पार्क बन रहा है उसका नाम भी संत्र विदाज के नाम पर रखा गया है बाबा साथ के जीवन से जुड़े प्रमुक्तानों को भी पंच तिर्स के रुप में विक्सित करने का जिम्मा हमने उठाया है इसी तरह आज देश के कई राज्यों में जन जातिये समाच के गवरव शाली त्यास को अमर करने के लिए मिज्यम बन रहे हैं बगवान बिर्शा मुंडा के जन्मदिन को देश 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 जन जातिये गवरव दिवस के रुप में मनाने की परंपरा सुरू की है मद्यप्रदेश में भी हभी गज रेल्वे स्टेशन का नाम गौन समाच की रानी कमलापती के नाम पर रखा गया है पाताल पानी स्टेशन का नाम तंध्या मामा के नाम पर किया है आज पहली बार देश पे दली पिछड़ा और आदिवासी परंपरा को वो सम्मान मिल रहा थे सबका सात सबका सबका विकास अश्चा और सबका परयाश की सज़ूप को लेकर आगे बढ़ना हैं मुझे अग स्बड़ाना है देश की शी आत्रा में अ संत्र विदाद की शिक्षा है हम सब देश वाच्चों के एक जूट करती रहेगी हम साथ मिलकर नार भारत को विक से द्राष्ट पनाएंगे इसी भावना के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत सुपकाम राएं धन्यवाद